नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवानी जैन और आप सभी का स्वागत है the study kafe concept से कट ऑफ में। कैसे हैं आप सभी लोग? फटाफट से सभी लोग ऑनलाइन आ जाइए, सभी लोगों को साथ में जोड़ लीजिए क्योंकि अपन क्वेश्चंस करने वाले हैं भूगोल से रिलेटेड, rajasthan geography से रिलेटेड हम क्वेश्चंस करने वाले हैं। गुड इवनिंग एवरीबॉडी। फटाफट से हम क्वेश्चंस करना स्टार्ट करते हैं, सभी लोग जुड़ जाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। पहला क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए 30 मार्च को, ऑप्शन नंबर बी 26 जनवरी को, ऑप्शन नंबर सी 30 अक्टूबर को, ऑप्शन नंबर डी 14 नवंबर को। जल्दी से अपना आंसर बताइएगा, अपना आंसर बताइए जल्दी से फटाफट से। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर वन तीस मार्च, थर्टीएथ मार्च बिल्कुल राइट आंसर है। थर्टीएथ मार्च को लॉक कर दीजिए, बिल्कुल सही जवाब है। तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास को राजस्थान दिवस मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फटाफट से, राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? ए मोर, बी गोडावण, सी कोयल, डी हंस। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें, अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और फटाफट से बताएं आंसर क्या होगा। इस ऑप्शन का आंसर आई थिंक सो हर राजस्थान वासी को पता होना चाहिए। फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें, जल्दी से अपना आंसर बताइए क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू गोडावण बिल्कुल सही जवाब है। गोडावण को 21 मई 1982 में राज्य पक्षी घोषित किया गया था। इसका वैज्ञानिक नाम कोरियोटिस नाइग्रिसेप है। साथ ही साथ इसे सामान्य भाषा में मारल मोरड़ी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान का राज्य खेल है? A basketball, B football, C kabaddi, D kho kho. अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें। बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं, अपना आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर से लिखो, क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, option number one basketball is right answer. Basketball को 1948 में राज्य खेल घोषित कर दिया गया था, तो बास्केटबॉल आपका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बिना किसी देरी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है? ए चिंकारा, बी चीता, सी शेर, डी भालू।
अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। सभी लोगों को ऑनलाइन जोड़ लीजिए अपने पे व्हाट्सएप Facebook के माध्यम से, ताकि सभी लोग जुड़ जाएं अपने साथ में। और हम जो क्वेश्चन करने वाले हैं बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है और एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आपको इसी से मिल जाता है, तो इसको अंडर एस्टिमेट ना करें क्वेश्चंस को। बहुत ही ईजी क्वेश्चन जरूर लग रहे होंगे जो लोग भूगोल बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं, पर ये एग्जाम में रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं। और फटाफट से अपना आंसर बताइए। बिल्कुल बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए चिंकारा बिल्कुल सही जवाब है। चिंकारा एक प्रकार का अखरोटी रंग का सुंदर सा जानवर होता है जो कि हिरण के भांति सा दिखता है। इसको गजेला गजेला व एंटीलोप के नाम से या छोटे हिरण के नाम से भी जाना जाता है। इसको 12 दिसंबर 1983 में राज्य पशु घोषित कर दिया गया था। तो option number A chinkara is right answer. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान का राज्य वृक्ष है। ए नीम, बी खेजड़ी, सी पीपल, डी अरडू। ये भी आंसर सभी बच्चों को पता होना चाहिए। जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखें और बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर टू खेजड़ी बिल्कुल सही जवाब है। खेजड़ी को 31 अक्टूबर 1983 में राज्य वृक्ष घोषित कर दिया गया था। साथ ही साथ इसका वैज्ञानिक नाम है प्रेसोपिस सिनेरिया। तो इस चीज का आपको ध्यान में रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि इसका वैज्ञानिक नाम क्या है और कब घोषित किया गया है। तो दोनों ही इंफॉर्मेशन अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी और आपको बता दी गई है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, रेगिस्तान का कल्प वृक्ष है। ए बबूल, बी फोग, सी रोहिड़ा, डी खेजड़ी। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिए और सभी लोग अपना आंसर लिखिए। अगर कोई गलती होनी होगी तो यही हो जाएगी, इसके अलावा कहीं गलती नहीं होगी। तो मेक श्योर आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमें बताएं कोई दिक्कत हो तो, और कोई क्वेरी हो क्वेश्चन से रिलेटेड तो वो भी आप लिख सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बताइए क्या आंसर है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, खेजड़ी इज राइट आंसर। खेजड़ी को ही रेगिस्तान का कल्प वृक्ष कहा जाता है या राजस्थान का गौरव कहा जाता है। स्थानीय भाषा में इसे जांटी भी कहा जाता है। और अभी हमने देखा इसे कोई इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी में क्या घोषित कर दिया गया था, राज्य वृक्ष घोषित कर दिया गया था। ठीक है, इसकी फली से सब्जियां भी बनाई जाती है और बहुत ही ज्यादा काम का है ये हमारा वृक्ष। खेजड़ी नाम है इस वृक्ष का, तो आप सभी को याद रखना है। राज्य वृक्ष भी यही है और साथ ही साथ कल्प वृक्ष के नाम से भी इसे जाना जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फटाफट से, निम्न में से एक वृक्ष को राजस्थान का गौरव के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन है खेजड़ी, बी रोहिड़ा, सी विलायती बबूल, डी कुमटा।
फटाफट से अपना आंसर देखिएगा, अपना आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अपना आंसर फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिख दो और बता दो क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, खेजड़ी इज राइट आंसर। अभी मैंने आपको बताया इसको राजस्थान के गौरव के नाम से भी जानते हैं और इसीलिए इसको कल्प वृक्ष के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही अच्छा वृक्ष है हमारा खेजड़ी और इसलिए राज्य वृक्ष भी बोला जाता है उसे। इक्कीस इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी में इसे क्या घोषित कर दिया गया था? राज्य वृक्ष के नाम से घोषित कर दिया गया था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बिना किसी देरी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फटाफट से। राजस्थान का सागवान कौन सा वृक्ष है? A Rohida, B Khejdi, C Khair, D बबूल। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये सारे क्वेश्चन एक एक बच्चे को जिनकी भी एग्जाम में भूगोल आ रही है उन सभी को ये कंठस्थ होने चाहिए। ये क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं, बेसिक जरूर है क्वेश्चन, पर इसी में बहुत बार हम चूक खा जाते हैं क्योंकि हम इन्हें क्वेश्चंस को अंडर एस्टिमेट कर देते हैं। अपना आंसर बताइए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, A option Rohida is right answer. Rohida को बहुत जगह फर्नीचर के लिए उपयोग में लिया जाता है और बहुत जगह राजस्थान में इसका फैलाव है, इसीलिए इसको राजस्थान का सागवान कहा जाता है और इसका वैज्ञानिक नाम है टिकोमेला अंडुलेटा। तो ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है, इसीलिए इसको राजस्थान का सागवान कहा जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य पुष्प रोहिड़ा राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक पाया जाता है? ए पश्चिमी राजस्थान, बी पूर्वी राजस्थान, सी उत्तरी राजस्थान, डी दक्षिणी राजस्थान। जल्दी से अपना आंसर बताइएगा, जल्दी से अपना आंसर बताएं, क्या आंसर होगा? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, पश्चिमी Rajasthan is right answer. Western Rajasthan बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, तो वेस्टर्न राजस्थान या पश्चिमी राजस्थान में रोहिड़ा बहुत ज्यादा पाया जाता है। रोहिड़ा का भी मैंने नाम बताया था, टीकोमेला अंडुलेटा नाम है इसका वैज्ञानिक नाम। साथ ही साथ इसे इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी में क्या घोषित कर दिया गया था? राज्य पुष्प घोषित कर दिया गया था। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा फटाफट से। स्थिति के अनुसार जो युग्म अन्य से भिन्न है वह है A Alwar Bharatpur, B Bikaner Ganganagar, C Jaisalmer Jalore, D Dungarpur Banswara.
जल्दी से अपना आंसर दीजिएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपके सामने, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके सामने। सर rajasthan geography आपकी स्ट्रांग भी हो जाएगी अगर आप डेली ये सीरीज अटेंड करेंगे तो। शाम को छह बजे डेली ये सीरीज हो रही है, ठीक है। तो जल्दी से अपना आंसर बताओ, क्या आंसर होगा? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, C option Jaisalmer Jalore is right answer. Jaisalmer Jalore के बीच में बाड़मेर नाम का जिला भी आता है, साथ ही साथ बाकी सारे युग्म जो आपका फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ऑप्शन है, इनकी सारी की सीमा है, राज्य सीमा एक दूसरे से अड़ी हुई है, जिले की सीमा एक दूसरे से अड़ी हुई है। बाकी इन दोनों के बीच में जैसलमेर और जालोर के बीच में क्या आ रहा है? बाड़मेर आ रहा है, ठीक है। तो इनके मध्य बाड़मेर स्थित होने के कारण ये दोनों एक दूसरे से ये युग्म अलग है, ठीक है। तो समझ में आया होगा ये क्वेश्चन अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान के संलग्न जिले हैं A Sirohi, Barmer, Jaisalmer, B Jhalawar, Bundi, Tonk, C Sirohi, Pali, Nagaur, D Churu, Jhunjhunu, Jaipur. यहाँ पर सेम पूछा है, सेम संलग्न कौन सा है? अपना आंसर फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखे और बताओ क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, C option is right answer, Sirohi, Pali, Nagaur बिल्कुल सही जवाब है। इसको संलग्न इसलिए बोला गया है क्योंकि इन तीनों की सीमाएं आपस में जुड़ी हुई हैं, ठीक है, पास पास में है, सीमाएं जुड़ी हुई हैं, इसलिए इसे संलग्न कहा गया है। तो C option is right answer, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। राज्य में संभागों एवं जिलों की संख्या क्रमशः है ए छह एवं तीस, बी सात एवं तैतीस, सी छह एवं बत्तीस, डी सात एवं तीस। जल्दी से अपना आंसर बता दीजिएगा। अपना आंसर फटाफट से कमेंट सेक्शन में लिखें, बताएं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, second option is right answer. सात संभाग और तैतीस जिले। और सबसे लास्ट जिला, सबसे लास्ट जिला दो हज़ार आठ, छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को घोषित किया गया, जिसका नाम है प्रतापगढ़, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, सबसे लास्ट किया गया प्रतापगढ़ छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को। इसी के साथ में तैतीस जिले हो जाते हैं और सात संभाग हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान की तैतीसवां जिला किस संभाग में है? A Bharatpur, B Kota, C Ajmer, D Udaipur. फटाफट से अपना आंसर लिखें। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और मैं मानती हूँ ये क्वेश्चन जो भी भूगोल थोड़े समय से पढ़ रहे हैं उन सभी को ये क्वेश्चन आने चाहिए। तो आपका एक तरीके से टेस्ट भी हो रहा है, तो आपको क्या करना है कि ये देखना है कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं। तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ क्या आंसर होगा।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, डी ऑप्शन उदयपुर संभाग। जाहिर सी बात है उदयपुर उसके पास में है तो उदयपुर संभाग बिल्कुल सही जवाब है। उदयपुर संभाग में छह जिले आते हैं जिसका नाम है खुद उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़। ठीक है, तो छह जिले आ रहे हैं इसमें, छह के नाम आपको बता दिए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, डूंगरपुर जिला किस संभाग में है? A Bikaner, B Jodhpur, C Udaipur, D Jaipur. फटाफट से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। लास्ट क्वेश्चन है आज का, अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, अभी मैंने आपको बताया सी ऑप्शन उदयपुर बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर सी उदयपुर बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, तो अभी मैंने आपको बताया था कि उदयपुर संभाग में छह जिले आते हैं जिनके क्रमशः नाम है उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़। तो डूंगरपुर उसी के अंदर आ गया, यही क्वेश्चन था आपका लास्ट। ठीक है, इसी के साथ से आपके भूगोल के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। पर मेक श्योर आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ में और भाई बहनों के साथ में, जितने लोगों के साथ में जो भी आप चाहते हो, जिनका रीट का एग्जाम निकले, पटवारी का एग्जाम निकले, तो उन सभी को ये वीडियो जरूर से शेयर करो। सब्सक्राइब करो the study cafe YouTube channel को, ज्यादा से ज्यादा लोगों से सब्सक्राइब करवाओ, व्हाट्सएप स्टेटस पर लगवाओ। और एक केमिस्ट्री फाउंडेशन का कोर्स चल रहा है, Pariksha App पर चल रहा है, डेली चल रहा है और फ्री में चल रहा है, तो आप फ्री में वो फाउंडेशन कोर्स जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। केमिस्ट्री आपको चाहे किसी भी एग्जाम के लिए पढ़नी हो तो आप पढ़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और स्टे सेफ, स्टे होम। धन्यवाद।